नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल हमें कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। जिस तरीके से आज हम लोगों ने देखा था कि जो मैंने स्टॉक्स आप लोगों को रिकमेंड करे थे वो बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म हुए। एम सी एक्स आपको बोला गया था आप बाय कर सकते हो for a target of 1800, अच्छे से परफॉर्म हुआ है। चेन्नई पेट्रो ने भी बहुत अच्छा परफॉर्म करा। रिलायंस में हम लोगों ने आपको बताया था ट्रेड ले रखा है। गोदरेज फिलिप्स ने भी बहुत अच्छा करा। एक स्टार पेपर था जिस पे हम लोगों ने एक सेलिंग आते हुए देखी, ठीक है। तो आउट ऑफ फाइव फोर में हमें प्रॉफिट हुआ। मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड इसलिए नहीं करवा पाया था because मेरी कल शाम को तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई थी एंड अभी भी वीक है, इसलिए मैं अपना वेबकैम ओपन नहीं कर रहा, ठीक है। सो मैं वीडियोस तो अपलोड कर रहा हूँ बट हम लोग जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सो ये एन आई I T limited है, आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट जो रैली स्टार्ट हुई थी, देखिए हर चार्ट्स पे ज़रूरी नहीं है पैटर्न्स फाइंड करे जाए, you have to understand the psychology, ठीक है। तो इसकी साइकोलॉजी क्या बता रही है आप देखिएगा। सबसे पहले साइकोलॉजी इतनी बता रही है कि ये एक स्टॉक अप ट्रेंड में है, ठीक है। ऑलमोस्ट फोर्टी रुपीज़ से ये टू हंड्रेड रुपीज़ तक जा चुका है, ठीक है। तो this particular stock is in up trend. अब आप हमें हमें हमेशा जब भी स्टॉक एक अप ट्रेंड में होता है तो बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटीज़ फाइंड करनी पड़ती हैं, आप सब पता होगा। सो आप यहाँ देखिएगा कि सौ रुपये का ये लेवल था, सौ रुपये से ये it goes up to one forty, ठीक है। एक शार्प मूवमेंट आई तो ये फोर्टी परसेंट का रिटर्न दे गया, ठीक है, फोर्टी परसेंट का रिटर्न दिया है। फोर्टी परसेंट के रिटर्न के बाद हम क्या देख रहे हैं कि ये यहाँ से दोबारा नीचे आया, ठीक है, ये यहाँ से नीचे आया। नीचे आने के बाद यहाँ पर इसने पॉज लिया, आप देख सकते हैं इसने चार से पाँच दिन यहाँ पर पॉज लिया, उसके बाद जाके इसने एक ब्रेकआउट दे दिया है, ठीक है। आप यहाँ अगर चेक करेंगे, देखिए आ, मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ इस लाइन पे ऐसे, ठीक है। तो हमने ये देखा है कि इसका एक ब्रेकआउट आते हुए दिख रहा है, ठीक है, एक फ्लैग का ब्रेकआउट आते हुए दिख रहा है। सो प्रॉबेबली यहाँ पर हम लोग एक बाई इनिशिएट कर सकते हैं और इसके जो टारगेट्स आ सकते हैं अच्छे लेवल्स में हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इसको भी मैं आप लोगों को यहाँ पर टारगेट्स बता देता हूँ। अगर बाय चांस मैं टेलीग्राम पे नहीं अपलोड कर पाया तो वह आप लोग यहाँ से लिख सकते हैं। So right now this stock is trading at one seventy nine rupees. आप one seventy nine point five के ऊपर बाय कर सकते हैं, ठीक है। टारगेट आपका होगा वन एटी वन और वन एटी थ्री तक का, ठीक है। इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, बट अगर आप पोजिशनली होल्ड करना चाहते हैं तो दो सौ दस तक के भी टारगेट्स आपको at a matter of time देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। Next stock is Torrent Pharma Power.
या टॉरेंट पावर पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं एक बार रीसेट कर दूँ चार्ट्स को। यस, आप इधर देख सकते हैं कि ये जो ब्लू कलर का एक जोन आप लोगों के लिए बना रखा है, इस पे आपको एक चीज़ देखनी है। देख सकते हैं ब्लू कलर के जोन पे यहाँ पर सपोर्ट मिल रहा था, मल्टीपल बार सपोर्ट मिला, यहाँ पर भी मल्टीपल बार सपोर्ट मिला। इवेंचुअली जब वो सपोर्ट ब्रेक हुआ, जब ये वाली चीज़ ब्रेक हुई, ठीक है, तो वो उसके लिए रेजिस्टेंस बन गया। फिर आप देख सकते हैं, ठीक है, जो चीज़ पहले सपोर्ट का काम कर रही थी वो ब्रेक होने के बाद रेजिस्टेंस बन गई। अब दोबारा उसे ब्रेक कर चुका है ऊपर की तरफ। एंड राइट नाउ आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर तीन बार कैंडल्स गई हैं, तीन दिन लगातार तीन दिन से इसके ऊपर कैंडल्स जा रही हैं, बट रेड कैंडल बना के वो नीचे क्लोज कर रही है। आज के दिन हम लोगों ने देखा है कि ग्रीन कैंडल बनी है और इसके ऊपर जाके क्लोज करी है। अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 330 के आसपास। मैं बोलता हूँ कि 331 के ऊपर बाय कर लेना, कि मतलब ये जो एक रेजिस्टेंस लाइन है ना, इसके ऊपर निकलता है तो हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। जो लेवल्स आ सकते हैं वो 334 से लेके 337 तक के आ सकते हैं। Okay, next stock is BBL. BBL पे बाय करने की ही सलाह दी जाएगी आप लोगों को, ठीक है। मैं इसे भी थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ तो आप लोगों को क्लियरली दिख जाएगा। यस, आप देख सकते हैं कि इसने एक head and shoulder type of pattern का फॉर्म करा है, आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। एंड उसका एक ब्रेकआउट दिया है इसने, आज के दिन उसने एक ब्रेकआउट दिया है। ब्रेकआउट देने के बाद अराउंड आप ये ब्लैक कलर की लाइन देख रहे हैं जो इसके लिए first time support, second time support and उसके बाद रेजिस्टेंस का काम कर रही थी। यहाँ पर फर्स्ट टाइम इसने रेजिस्टेंस को टेस्ट करा था, अब आज सेकंड टाइम करा है, जो कि लेवल आ रहा है रेजिस्टेंस का 960 का। अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है 928 पे, तो दोबारा एक बार जाके चेक अगर टेस्ट करता भी है तो हमें अच्छे प्रॉफिट इसमें मिल सकता है। अब एक चीज़ चेक करनी है कि इसके ऊपर अगर ये निकलता है क्या सस्टेन कर सकता है, तो आप इधर आके एक बार चेक करिएगा जिस टाइम यहाँ पर ये निकला था इसके ऊपर, यस आप इधर देखिएगा फर्स्ट टाइम एक बार ग्रीन कैंडल बना के निकला भी था उसके ऊपर। फिर हम लोगों ने क्या देखा कि एक अच्छी सी सेलिंग प्रेशर आई, अगली कैंडल भी ग्रीन बनी बट इसके ऊपर नहीं गई। So what we can do, अगर इसमें हमें अच्छी बाइंग स्टार्ट करनी है, मतलब अगर हम अच्छे लेवल्स के लिए इसे होल्ड करना चाहें तो हम क्या करेंगे, एक बार हम लोग कल इंट्राडे में पोजीशन ले सकते हैं। अगर ये 960 के ऊपर जाता है, ठीक है, तो दो कैंडल अगर बंद होती है, मतलब एक जो ब्रेकआउट कैंडल होगी उसके ऊपर दूसरी कैंडल जब बंद होएगी तो हम इस पर भी बाय बना सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे लेवल्स इस पर हमें मिल सकते हैं। मैं दोबारा एक चार्ट इसका अपडेट कर दूंगा। Next stock is TD power.
या टीडी पावर सिस्टम है नेक्स्ट स्टॉक, आप यहाँ पर देख सकते हैं सिमिलर काइंड ऑफ इस पे भी सिस्टम था, ठीक है। जस्ट वेट अ सेकेंड, या आप लोग अगर इधर भी फोकस करेंगे, इधर भी सेम टाइप था जो मैंने आप लोगों को एन आई आई टी में बताया था। सौ रुपये का स्टॉक ने मोमेंटम स्टार्ट करी, 140 तक गया, तो मतलब 40% का रिटर्न दिया। 40% का रिटर्न देने के बाद ऑलमोस्ट 50% का एक डिप भी लगा दिया, ठीक है, 50% का डिप भी लगाया। डिप लगाने के बाद दोबारा ऊपर जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब है पहली बात तो लो को ब्रेक नहीं कर रहा, दोबारा ऊपर जा रहा है, इवेंचुअली अपने हाई को ब्रेक कर सकता है एंड ये 150 के लेवल्स तक भी जा सकता है, जो कि इसका 1.272 फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल है, ठीक है। तो अगर ये इस पर्टिकुलर लाइन को ब्रेक करके ऊपर जाता है विच इज 134, 134 को ब्रेक करके ऊपर जाता है, we can go for a buy in this particular stock. और अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो डेफिनेटली आप 150 के टारगेट्स तक भी इसे होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक इज कार्बो या कार्बोरेंडम यूनिवर्सल। आप यहाँ देख सकते हैं, इसे भी मैं जूम आउट कर देता हूँ एक बार। यस, आप यहाँ चेक करिएगा, ये जो पर्टिकुलर लाइन आप देख रहे हैं इसको फॉलो करिए। ये फर्स्ट टाइम यहाँ पर इसने ब्रेक करा था तो ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। सेकंड टाइम यहाँ पर भी रेजिस्टेंस का काम कर रहा था एंड ये थर्ड टाइम भी इसने रेजिस्टेंस का काम करा, ठीक है। रेजिस्टेंस का काम करने के बाद और eventually I bought this stock at this level 304 305। और जब मैं इसमें पढ़ा रहा था अपने स्टूडेंट्स को तो I have told them also कि आप इसके ऊपर यहाँ पर एक बाय पोजीशन इनिशिएट करके चल सकते हैं, ठीक है। तो if they are holding it's well and good, but आप यहाँ देख सकते हैं एक बाइंग लेवल और जनरेट हो रहा है। जो पहले इसके लिए मल्टीपल रेजिस्टेंस का काम कर रही थी ये लाइन, उसको इसने ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद रीटेस्ट करा, रीटेस्ट करने के बाद दोबारा यहाँ से ऊपर जा रहा है। पॉइंट नोट करिए, पहले ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, अब ये सपोर्ट का काम कर रहा है, ठीक है। तो अगर ये निकलता है 375 के ऊपर तो yes we can go for a buy. So ये पांच स्टॉक्स थे हमारी लिस्ट पे ऑलरेडी। अगर मैं निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करूं तो निफ्टी में आप लोगों को, अ, ट्वेल्व थर्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी से बता रहा हूं कि गो फॉर अ बाय, और कल भी बोला था कि 13,500 एक और दो दिन में छू सकता है। और बैंक निफ्टी का भी आपको टारगेट बता दिया गया है 31,000 प्लस है। इवेंचुअली हमें कल परसों 3 दिन के अंदर अंदर देखने को मिल जाएगा। बार बार बोल रहा हूँ, हर डिप में बाय करना है और कभी भी मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा हो तो उसको चेस करना है बाय को, हमें सेल की तरफ ध्यान नहीं देना है, ठीक है। तो कभी भी सेलिंग प्रेशर आए, अगर एक दिन सेलिंग प्रेशर आता है तो आप दोपहर को ही बाय कर सकते हो, कल अगले दिन आप अच्छी खासी मोमेंटम भी उसमें देख सकते हो।
ठीक है। तो अभी भी मेरे लिए बाय है, 13,500 क्रॉस कर चुका है। एग्जैक्ट जो मेरा टारगेट है वो 13,680, 700 तक का है, जो आपको मैं 3 दिन से बता रहा हूँ। So do follow that setup and हम लोग मिलते हैं कल अपनी वीडियो पे। सो मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।